हेलो मेरे प्यारे बच्चों, अभी एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में एक अपडेट आया है और आप और हम सब जानते हैं जब भी कोई नई वैकेंसी आने वाली होती है तो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में एक न्यूज़ आती है, एक आर्टिकल छपता है कि भाई उस वैकेंसी से रिलेटेड। अब ये जो न्यूज़ है एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ 9 से 15 नवंबर, यानी कि अभी अगर मैं बात करूँ तो आज 15 नवंबर है, तो बिल्कुल लेटेस्ट ये न्यूज़ है यहाँ पर। और ये जो न्यूज़ अगर आप देखोगे तो ये लेवल टू के बारे में और लेवल वन, लेवल वन जिसे हम क्या कहते हैं GROUP D के बारे में है, जिसके अंदर यहाँ पर दिखाया गया है कि मेरे भाई 10th पास वाले बच्चे फॉर्म भर सकते हैं। अब ये न्यूज़ क्या है, क्या क्या इसका लॉजिक है, वो सारी चीज़ें समझेंगे। परंतु अभी हम जहां पर चर्चा करने आए हैं इस वीडियो के रिगार्डिंग जो बच्चों की बहुत सारी क्वेरी थी। देखिए आप सभी को पता है कहीं ना कहीं हर किसी बच्चे के दिमाग में यही चल रहा है, जो अभी Railway Group D के जब फॉर्म आएंगे तो वहां पे 10th पास वालों को मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा, कि 10th पास पे फॉर्म होंगे या नहीं होंगे, ITI लागु होगा या नहीं होगा, कब फॉर्म निकलेंगे और Railway कैलेंडर के बारे में बात अगर हम करते हैं तो अगर मैं बात करूं, देखो मेरे प्यारे बच्चों, जैसा अगर हम देखते हैं तो पिछले जब Railway कैलेंडर निकला था तो अगर इस Railway कैलेंडर के हिसाब से हम देखते हैं तो जितनी भी वैकेंसीज की हम बात करें, चाहे हम बात करें ALP technician NTPC की, हम चाहे आपके एसआई की, आरपीएफ एसआई, आरपीएफ कांस्टेबल, वो सभी वैकेंसी जो कैलेंडर में मेंशन थी अभी तक आ चुकी हैं। पर अभी एक ऐसी वैकेंसी है जिस पर पूरे भारत देश के युवाओं की नजर है, वो जो कि सबसे बड़ी वैकेंसी रहने वाली है। अभी तक की Railway में सबसे ज्यादा वैकेंसीज वहां पर देखने को मिलेंगी। और वो वैकेंसी है मेरे भाई कौन सी, तो अगर आप नीचे आओगे तो वो है आपकी लेवल वन। अब मुद्दा क्या है, जब Railway ने सभी वैकेंसीज टाइम टू टाइम दे दी, अगर आप देखोगे तो एएलपी को जनवरी से मार्च में कहा था, वो दी उसने, उसके बाद अप्रैल जून के बीच में टेक्नीशियन का, जुलाई सितंबर के बीच में एनटीपीसी का, और अक्टूबर दिसंबर के बीच में उसने लेवल वन यानी GROUP D की बात कही थी। अब मुद्दा यहां पर यह उठता है कि अभी तक लेवल वन यानी GROUP D की कोई वैकेंसीज का कोई नोटिफिकेशन देखने को नहीं मिला है, और तो वो कब तक आएगा? तो मेरे प्यारे बच्चों, मैं अगर आपको बताऊं तो कहीं ना कहीं वो आपको दिसंबर के पहले या दूसरे हफ्ते में देखने को मिल जाएगा नोटिफिकेशन। अब कुछ बच्चे कहेंगे, देखिए मैं एक नोटि एक वो आर्टिकल भी थोड़े दिन पहले आया था ये वाला, इसमें बताया गया था कि अगले वर्ष Railway में पचास हजार पदों पर बहाली, भर्ती कैलेंडर जल्द जारी, इस तरह से एक आता। तो इसके अंदर नीचे जाओगे तो आप नीचे जाते जाते यहाँ पर साफ बताया गया था कि Railway Group D के कितने पद आएंगे। इसमें मैं भी आपको पढ़ भी दूंगा, बट इसमें बता रखा था Railway Group D के इतने पद आएंगे। तो बच्चों के दिमाग में इस न्यूज़पेपर की वजह से एक कहानी बन गई है कि Railway Group D के पद अगले साल आएंगे। बच्चों देखिए, ये न्यूज़पेपर में जो बात कही गई है वह बातें अगले साल जो जो वैकेंसी आएंगी उनके बारे में है, और उसमें Railway Group D के फॉर्म भी आएंगे, परंतु इस बार भी Railway Group D के फॉर्म आएंगे और वो कितने हो सकते हैं। तो एक न्यूज़पेपर था जिसमें ये बात कही गई थी, हम कह रहे हैं एक लाख अड़तालीस हजार पदों की बात कही गई थी। क्या कहा था, चलो इसको भी पढ़ लेंगे, बट उससे पहले मैं आपको एक छोटी सी चीज चलो पहले इस न्यूज़पेपर को पढ़ लेते हैं, फिर उसके बाद एक बहुत ज़रूरी बात है उसको और बताने वाला था, चलो उसे आगे बताता हूँ। देखिए दो आर्टिकल यहाँ पर हैं। पहला आर्टिकल ये था, ये सभी ने पढ़ा हुआ, अगले वर्ष Railway में पचास हजार पदों पर बहाली, भर्ती कैलेंडर जल्द जारी। अच्छा, कुछ बच्चे एक चीज और <clears throat> सोच रहे होंगे कि सर अभी अभी आपने कहा टेंथ पास वालों को वो चीज़ वहीं की वहीं बता देता, नहीं तो आपके दिमाग में लोचा रहेगा कि टेंथ पास वालों को मौका मिलेगा या नहीं। और आप कहोगे सर यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में तो लिखा हुआ है टेंथ पास वाले फॉर्म भर सकते हैं। ये जो वैकेंसी है ये निकली मेरे भाई स्पोर्ट्स कोटा वाली। कौन सी? स्पोर्ट्स कोटा वाली। पर आप खुद समझिए, अगर स्पोर्ट्स कोटा में चाहे Railway ले रहा है ना, ग्रुप डी के लिए बच्चे ले रहा है स्पोर्ट्स कोटा वाले, अगर उनके टेंथ पास वाले और ITI वाले कोई भी, मतलब वो कह रहा है तो ITI वाला हो तब भी चल जाएगा, और सिर्फ टेंथ कर रखिए तब भी चल जाएगा। तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं अभी जब एंड में, एंड में जब Railway Group D के फॉर्म निकलेंगे तो वहां पर आप सभी के लिए एक अच्छी खबर हो सकती है। ये एक अच्छी खबर है उन सभी बच्चों के लिए जिन्होंने अभी तक ITI नहीं करी है। कहीं ना कहीं एक अच्छी खबर यहाँ पर देखने को मिलती है। पर अगर मैं Railway की बात करूं तो Railway ने बार-बार ये क्लियर करता रहा है कि जो इस बार Railway Group D के फॉर्म निकलेंगे उसके अंदर सिर्फ टेंथ नहीं, हमें टेंथ प्लस ITI चाहिए ही चाहिए। देखिए अभी जो वैकेंसी निकाली है वो स्पोर्ट्स कोटा वाली, उसमें तो उन्होंने साफ कह दिया सिर्फ टेंथ वाले बच्चे भी लिए, टेंथ वाले बच्चे फॉर्म भर देंगे, टेंथ वाले। पर इसके अंदर यहाँ पर अगर आप पूरा पढ़ोगे तो यहाँ पर साफ-साफ कह रखा है कि एक तो उसको टेंथ पास चाहिए, प्लस, प्लस देखिए प्लस या तो एक्ट अप्रेंटिस चाहिए या फिर ITI चाहिए, तो साफ टेंथ पास प्लस ITI। देखिए और का मतलब होता है या तो ये चाहिए। अब अगर इसकी बात करें जो अभी पंद्रह नवंबर वाली ये न्यूज़ है, इस वाली बात करें जो ये पंद्रह नवंबर या नौ नवंबर पंद्रह के बीच में जो आई है, इसकी अगर बात करते हैं तो इसमें साफ कहा है सिर्फ टेंथ पास, और कहा है यहाँ पे, और का मतलब होता है या तो टेंथ पास ही हो तब भी चल जाएगा या ITI वाला। पर अभी तक जो Railway कहते आ रहा है ये हाल फिलहाल का लेटेस्ट है, ये बिल्कुल लेटेस्ट न्यूज़ है जो बिल्कुल अभी नौ से पंद्रह नवंबर के बीच में है। यानी कि इसको अगर देखा जाए तो एक अच्छी खुशखबरी आपके लिए निकल कर आ रही है। परंतु अगर अभी तक Railway की पिछली सारी की सारी कहानियों को देखा जाए तो पिछली बार भी वैसे ऐसा हुआ था, उसने कहा था हम तो टेंथ प्लस ITI लेंगे। ये जो यहाँ पे दिख रहा है देखिए, हम टेंथ प्लस ITI वाले बच्चों को ही लेंगे। पर फिर बाद में उसने सिर्फ टेंथ वाले बच्चे, यानी कोई भी जिसने ITI कर रखी है, जिसने टेंथ करी है वो ही ITI करेगा, तो टेंथ जिसने कर रखी है सभी भर सकते हैं, तो ये भी हो सकता है। अब देखिए वैकेंसीज की बात करें तो ये दोनों अलग-अलग न्यूज़पेपर हैं। एक जिसमें कहा था कि Railway में नौकरी करने का सपना देख रहे युवाओं के लिए अच्छी खबर है, Railway की ओर से जल्दी ग्रुप डी में एक लाख रिक्त पदों पर भर्ती आने की संभावना है। ये न्यूज़ भी अभी एक महीने पहले की है जिसमें कहा था कि एक लाख पद आने की, रिक्त पद आने की संभावना, वहीं टेक्नीशियन के पद पर निकला गई भर्ती में भी पदों की संख्या बढ़ सकती है। और ये भी देखो एक चीज बहुत जरूरी चीज, जब ये न्यूज आई थी तो इसमें एक बात कही थी जो बहुत गौर फरमाने वाली है, आप इस चीज को समझ सकते हो। देखिए इस न्यूज में क्या कहा था कि टेक्नीशियन के पदों पर निकाली गई भर्ती में भी पदों की संख्या बढ़ सकती है और ये बात सच भी हुई, पद बढ़े भी। आप समझिए, इन्होंने कहा था तो इसका मतलब पद बढ़े हैं, यानी न्यूज में जो बात कही थी कि टेक्नीशियन के पद बढ़ेंगे और वो बढ़े भी, तो यहाँ से हम एक बात तो कह सकते हैं कि हाँ, कहीं ना कहीं इस न्यूज़पेपर में बहुत सच्चाई थी। तो इस न्यूज़पेपर में ये बात भी कही कि एक लाख से ज़्यादा ग्रुप डी के पद आ सकते हैं, यानी एक लाख से ज़्यादा वैकेंसी Railway Group D की निकाली जा सकती हैं। तो यहाँ से हमें एक और पुष्टि होती है, एक अच्छी खबर यहाँ से अगर हम देखें, क्योंकि अगर ये बात झूठ निकलती कि टेक्नीशियन के पद बढ़ेंगे और नहीं बढ़ते तो तो लगता भाई ये गलत है, परंतु Railway टेक्नीशियन के सच्ची में पद बढ़े हैं, वैकेंसी सच्ची में बढ़ी है, जो इस न्यूज़पेपर में कहा वह सच भी हुआ है। तो कहीं ना कहीं अगर एक लाख, यानी कि इन्होंने और हाल ही में एक लाख अड़तालीस हजार पदों पर भर्ती पूरी की गई है, अभी भी Railway में दो लाख चालीस हजार पद रिक्त हैं। तो कहीं ना कहीं अगर इसमें ये बात है कि एक लाख पदों पर भर्ती आने की संभावना है, तो अब देखते हैं कि भाई कितने पद आते हैं। भर्ती अक्टूबर माह में निकाली जाएगी, ठीक है। अब देखते हैं अक्टूबर से नवंबर दिसंबर तक, मेरे को तो दिसंबर तक चीज़ें लग रही हैं, क्योंकि दिसंबर के पहले और दूसरे हफ्ते में आपको मिल जाएगा, क्योंकि बहुत सारा कैलेंडर होता है, वो सारे कैलेंडर में खंगाले तब जाके मैंने एक टाइम पीरियड देखा कि इसी समय आपकी भर्ती निकाली जा सकती है। उसके अलावा एक ये वाला आर्टिकल भी बहुत पॉपुलर हुआ था, क्योंकि ये न्यूज़ में आया था। इसमें कहा था अगले वर्ष Railway में पचास हजार पदों पर बहाली। अब बच्चा सोच रहा है, इसमें ना एक बात कही गई थी कि अगले साल, अगले साल नहीं इससे अगले साल, जो कि एक और कैलेंडर Railway ने जारी कर दिया था अगले साल का, तो इस साल और अगले साल को मर्ज मत करो आप, क्योंकि आपके दिमाग में क्या चल रहा है यार, अगले साल Railway Group D आएगा शायद, इस साल तो आ ही नहीं रहा। इस साल की अलग भर्तियां हैं और अगले साल की अलग। ये Railway की इस बार इतनी अच्छी चीज है कि हम सब पचा ही नहीं पा रहे, हम सब इसको समझ ही नहीं पा रहे। ये एक नॉर्मल सी बात है, इस साल के पद ये रहे, अगले साल के पहले ही बता दिए। अब ये इतनी तेज हो गए हैं कि हम इनको समझ नहीं पा रहे, कभी इतने स्लो हो जाते हैं कि इन्हें समझना नहीं चाहते। तो Railway में पचास हजार, अब इन पचास हजार में इन्होंने क्या क्या कहा था, इन्होंने कहा Railway में पैंतालीस हजार सात सौ आठ पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया, इसको मैं बताता हूँ किसमें कितने निकलनी थी। इसमें भी ग्रुप डी के पदों की बात कही थी कि इसके लिए Railway भर्ती बोर्ड की ओर से परीक्षा केंद्रों का चयन किया जा रहा है। टाटा कंसल्टेंसी पर टीसीएस की बात हो रही है, सहायक लोको पायलट के अठारह हजार पद, इसमें आरआरबी मुजफ्फरपुर, डग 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 आरपीएसआई, फिर इसमें नीचे के टेक्नीशियन के इतने पदों, आरआरबी इतने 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 प्रवेश भेजा जाएगा। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, तो ये अगले साल की यहाँ पर बात हो रही थी और इस बार हमारी जो बात हो रही है ये वाली, ये इस साल की बात हो रही है। अब हम देखते हैं, हम नहीं कह रहे कि आ, हम तो चाहेंगे वैसे एक लाख भी निकले, पर अगर पचास हजार भी निकलती है पद तो भी कहीं ना कहीं संतुष्टि रहेगी। अब मुद्दा आ जाता है कि मेरे प्यारे बच्चों, तो क्या इस बार टेंथ ITI लागु होगा या नहीं? तो देखिए अभी तक अभी तक देखिए अगर हम इसको देखते हैं तो इसमें तो देखिए साफ साफ उसने सिर्फ टेंथ पास वालों को ही ले लिया है। परंतु अगर मैं बिल्कुल आपके मतलब Railway के पॉइंट ऑफ व्यू से बताऊं तो वो ये चीज़ क्लियर करके चल रहा है टेंथ प्लस ITI चाहिए ही चाहिए। तो क्या सिर्फ ITI वाले बच्चे ही इस बार फॉर्म भर पाएंगे? तो मेरे भाई मैक्सिमम तो सिर्फ ITI वाले ही भर पाएंगे। अब उसके बाद अगर टेंथ पास वालों का क्या होगा, तो कुछ वैकेंसीज पर टेंथ पास वालों को मौका मिलेगा। जो अभी तक Railway कह रहा है उसके हिसाब से बता रहा हूं, ऐसा नहीं है कि सच्ची में यही होने वाला है। Railway कब इस स्टेटमेंट को बदल दे कुछ नहीं पता, कब बच्चों के हित में सोचने लग जाए, क्योंकि अभी Railway बहुत ज़्यादा बच्चों के हित में सोच रहा है। हो सकता है एक नोटिस निकले कुछ दिन बाद जिसमें कहा जाए कि टेंथ पास बच्चा Railway Group D भर सकता है। आप कहोगे सर वो तो अभी आपने कहा अभी भी भर सकता है, अभी टेंथ पास का मतलब है कुछ दो तीन चार परसेंट कुछ ऐसे पद होते हैं जिसमें टेंथ पास वाला भर पाता है। जब हम ये कहते हैं कि टेंथ पास फॉर्म निकले, टेंथ पास फॉर्म यानी अब उसने ITI करी है नहीं करी है, वो फॉर्म भर पाएगा, तो सभी वैकेंसीज के लिए एलिजिबल हो जाता है। तो जब अगर टेंथ पास लिखा आ जाएगा तो बहुत सारे बच्चों को फायदा मिलता है, बहुत सारे बच्चे इन फॉर्म को भर पाते हैं। कब फॉर्म निकलेंगे तो दिसंबर में निकलेंगे। Railway कैलेंडर, तो Railway कैलेंडर में भी साफ साफ ये बात कही गई थी कि दिसंबर तक फॉर्म निकलेंगे, तो दिसंबर लास्ट है, दिसंबर में आपके फॉर्म आ जाएंगे। अब आपको क्या करना है मेरे प्यारे बच्चों, आपको तैयारी करनी है। तैयारी कौन कौन कर सकता है? जनरल वाले 18 से 30 साल के, ओबीसी वाले 18 से 33 साल, एससी एसटी 18 से 35 साल। ठीक है, अगर मैं आगे बात करता हूं तो क्या होगा, पेपर वगैरह सीबीटी वन होगा। अगर मैं इसके सिलेबस की बात करूं, सिलेबस आपका general science 25 question, mathematics 25, general intelligence and reasoning के 30 और जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर के 20, 100 क्वेश्चन आपके आएंगे। एक बटे तीन नेगेटिव मार्क के, नब्बे मिनट का टाइम मिलेगा। बहुत ही अच्छा एग्जाम पैटर्न आता है और इसके अलावा ये सभी एग्जाम भी आपके इन एग्जाम डेट्स को होने वाले हैं। अब आपका क्या काम बनता है, आप जाइए Railway तेजस बैच जो कि Toptak ऐप पर, Toptak ऐप आप सभी को बताओ जिस नाम से चैनल है इस नाम से ऐप है Toptak ऐप, उस पर जाइए और जाके सभी बैचेस को, सभी Courses को आप वहाँ पे जाके पढ़ सकते हो। उसके अलावा मेरे भाई आपको बुक भी पढ़, बुक तो सभी को लेनी चाहिए, कोई भी ऐसा बच्चा नहीं होना चाहिए जिससे ये फ्री बुक ना पड़ी हो। आप इसको फ्री में मिल रही है उसे समझिए कि आपको कुछ नहीं मिल रहा, इसमें इतना कुछ आप पढ़ के कहोगे कि हम खामा खामे इधर उधर पैसा खर्च करते रहते हैं। ये फ्री बुक है, Toptak ऐप में जाइए, ई बुक वाले सेक्शन पे क्लिक करिए, बाय now पे क्लिक करके और पे ऑनलाइन करके इसे ले सकते हो। ग्यारह रुपये इसके ऐप चार्जेस हैं, ऐप यानी जो जो हमारी ऐप को मेंटेन करते हैं वो एक अलग टीम है, एक अलग कंपनी है, तो वो कहते हैं सर हमारे को हमारे चार्जेस चाहिए। मैं अपनी तरफ से छूट दे सकता हूँ, पर कोई कंपनी है उसे तो अपनी सारी चीज़ चाहिए, कह रहे हैं हमारे गूगल करते हैं।
हम थोड़ी देर में गुरुकुल भी स्टार्ट करने वाले हैं, उसके बारे में बता दूँ कब से स्टार्ट है। फिर भी कोई डाउट है तो इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हो। कॉल मत करना, व्हाट्सअप करना, बहुत सारी कॉल आती है, आपकी कॉल उठाई नहीं जाएगी। बेहतर है व्हाट्सअप कर दो, एक या दो दिन में आपको रिप्लाई मिल जाएगा। ओके गाइस बाय। और क्या कर सकते हैं आपके लिए, आप हमें कमेंट करके बताएं। और फिर से मैं क्लियर कर देता हूँ, अभी जो आया था इसमें कहीं ना कहीं 10th पास का भी मौका दिया जा रहा है और आगे देखना बाकी है, देखते हैं क्या रहता है। आप अपने दोस्तों को पूछिए, भेजिए इस वीडियो को और समझिए कि ये जो कटिंग है ये क्या कहना चाह रही है, ये जो बात है क्या इस वाली चीज़ को ज़रूर भेजें, जिससे कि वो सभी अपनी तैयारी अच्छे से कर पाएँ कि भाई अभी ये ग्रुप डी, ग्रुप डी की स्पोर्ट्स कोटा वाली वैकेंसी निकली है जिसमें 10th पास के बेस पर फॉर्म निकले हैं। Okay guys, bye, love you, जय हिंद, जय भारत।